Hello friends, once again आप सबों का स्वागत है YouTube channel PRYV EDUCATION पे। फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं english grammar का ही एक पार्ट, एक टॉपिक, और वो टॉपिक है modals. आपने खूब सुना होगा modal verbs के बारे में। तो चलिए आज देखते हैं कि हम इन modal verbs का यूज कैसे करेंगे। क्यों? क्योंकि वर्ब एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सेंटेंस के अंदर, तो इसका यूज हम कैसे करें ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो देखते हैं, सबसे पहले समझते हैं कि मॉडल वर्ब होते क्या हैं। गौर कीजिए, सेंटेंसेस के अंदर हम कई बार यूज करते हैं can. आपने यूज किया होगा can, could, may, might, must, will, shall, would, should etcetera. तो ये सारे जो वर्ब्स हैं, that means ये हेल्पिंग वर्ब्स हैं और इनका यूज जो है modal verbs की तरह होता है सेंटेंसेस के अंदर। तो कैसे, तो वो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि जो modal verbs हैं यानी कि जो modals हैं, इनका यूज जो होता है कभी भी सेंटेंस के अंदर हम अकेले नहीं करते हैं। That means we can say कि these are not used alone. मतलब क्या हुआ कि आपको जब भी मॉडल वर्ब को आप यूज करेंगे तो उसके साथ किसी न किसी मेन वर्ब यानी कि प्रिंसिपल वर्ब को रखना जरूरी होगा। बिना प्रिंसिपल वर्ब के यानी कि बिना मेन वर्ब के मॉडल का यूज जो है गलत माना जाता है, तो आप इनका यूज बिना प्रिंसिपल वर्ब की हेल्प से ना करें। तीसरी चीज ये जो है सेंटेंस के अंदर बताता है कि जो एक्शन है उस एक्शन का मैनर क्या है, वो एक्शन कैसे हो रहा है, इस चीज को modals बताता है कि एक्शन सेंटेंस के अंदर किस तरह से परफॉर्म किया जा रहा है। तो चलिए, सबसे पहला जो मॉडल वर्ब जिसके बारे में हम जानेंगे वो है will. तो will का यूज कहां होता है, तो गौर कीजिए, इसका यूज जो होता है to express future tense with the subject of second and third person. आपने इस चीज को टेंस में भी पढ़ा होगा कि जब आपका सब्जेक्ट सेकंड या थर्ड पर्सन का होता है तो उस केस में आपको फ्यूचर टेंस को एक्सप्रेस करने के लिए, फ्यूचर टेंस को दिखलाने के लिए will का यूज करना होता है। तो पहला यूज जो will का है वो यही है। इसको हम कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हम ये कहना चाह रहे हैं कि तुम अगले वीक इंग्लैंड जाओगे। गौर कीजिए, सेंटेंस के अंदर जो हमने तुम का यूज किया है, जो सब्जेक्ट है हमारा वो सेकंड पर्सन का है, तो हम क्या करेंगे इसके साथ, इस केस में हम will का ही यूज करेंगे और सेंटेंस बनेगा हमारा you will go to England next week. देखिए सेंटेंस हमारा बना you will go to England next week, और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो will है वो एक मॉडल वर्ब है, और चूंकि हमारा जो सब्जेक्ट you है ये सेकंड पर्सन का है तो हम इसके साथ जो है नॉर्मल वे में, that means अगर कोई कंडीशन नहीं दिया होगा तो उस केस में हम मॉडल वर्ब will का यूज करेंगे। सिमिलरली एक एग्जाम्पल हम थर्ड पर्सन के सब्जेक्ट के साथ लेते हैं। तो चलिए मान लीजिए हमने कहना चाहा कि वह अगले महीने एक कार खरीदेगा। तो देखिए यहां पर भी जो हमारा सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर का है, तो अब हमें यहां पर भी जो है मॉडल वर्ब will का यूज करना है। तो हमारा सेंटेंस बनेगा he will purchase a car next month. तो अब ये will हमारा मॉडल वर्ब है और ही अगेन जो है ये एक सब्जेक्ट है जो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर का ये एक सब्जेक्ट है। सिमिलरली मान लीजिए हमने एक और सेंटेंस लिया कि they will organise a meeting tomorrow. गौर कीजिए यहां पे अगर आप ध्यान देंगे तो हमारा जो सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर का है, तो जाहिर है जो रूल है उसके अकॉर्डिंग हमें जो है यहां पर भी will का ही यूज करना है। तो सेंटेंस हमारा बना कि they will organise a meeting tomorrow, that means वे कल एक मीटिंग को ऑर्गेनाइज करेंगे। तो आप ध्यान रखेंगे चाहे वो सब्जेक्ट हमारा जो है सेकंड पर्सन का हो या थर्ड पर्सन का हो, उसके साथ नॉर्मल सिचुएशन में अगर कोई कंडीशन नहीं दिया गया है तो फ्यूचर टेंस को दिखलाने के लिए आपको सिर्फ will का यूज करना है, इसमें आप किसी तरह की चेंजिंग नहीं करेंगे। अब देखिए आपने टेंस के अंदर पढ़ा होगा कि जब हमारा सब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन का होता है, चाहे वो सिंगुलर हो या प्लूरल हो, आपको उस केस में फ्यूचर टेंस दिखलाने के लिए shall का यूज करना पड़ता है। लेकिन अब हम अभी यहां देखेंगे कि किस केस में हम जो है फर्स्ट पर्सन के सब्जेक्ट के साथ फ्यूचर टेंस को दिखलाने के लिए shall की जगह will का यूज करेंगे। तो will का जो दूसरा यूज है वो है टू एक्सप्रेस प्रॉमिस। गौर कीजिए, टू एक्सप्रेस प्रॉमिस और determination with the subjects of first person. आपको फर्स्ट पर्सन के सब्जेक्ट के साथ कोई मान लीजिए कि प्रॉमिस दिखलाना हो या फिर डिटर्मिनेशन दिखलाना हो, उस केस में आप जो है shall का यूज नहीं करेंगे। आपको सिर्फ करना क्या है, आप shall को will में चेंज कर दीजिए तो सेंटेंस जो है वो पूरी तरह से बन जाता है। कैसे, देखिए एक एग्जांपल से इसको समझते हैं। सपोज कीजिए हमें लिखना है कि अगले वीक यानी कि अगले सप्ताह मैं मुंबई जाऊंगा। तो गौर कीजिए, आपने खूब अच्छी तरह से टेंस को पढ़ा है, फ्यूचर टेंस को पढ़ा है, तो इसकी इंग्लिश बनती है कि I shall go to Mumbai next week. एक नॉर्मल सिचुएशन में हमने shall का यूज किया, लेकिन सपोज कीजिए यहां पर डिटर्मिनेशन दिखलानी है कि भाई पक्की तौर पे जाऊंगा, तो उस केस में आप क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, आप क्या करें, shall को हटा करके वहां पर will modal verb का यूज करें, उसी से सेंटेंस के अंदर डिटर्मिनेशन आ जाती है। तो वो सेंटेंस बनेगा, अब shall की जगह हमने will का यूज किया है, तो that means I will go to Mumbai next week. तो इसकी हिंदी हुई कि मैं अगले सप्ताह मुंबई अवश्य जाऊंगा, जरूर जाऊंगा, मीन्स सिचुएशन या कंडीशन चाहे जो भी हो, मुझे पक्की तौर पे मुंबई जाना है और नेक्स्ट वीक मैं जाऊंगा। तो जब भी आपको डिटर्मिनेशन शो करना हो या प्रॉमिस शो करना हो, तो उस केस में बस आप जो है फर्स्ट पर्सन के सब्जेक्ट के साथ shall को भूल जाएं और वहां पर आप will का यूज कर दें, आपका सेंटेंस करेक्ट हो जाता है। सपोज कीजिए अब हम लिखना चाहते हैं कि हम करप्शन यानी कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ेंगे। अगर आपके पास कोई प्रॉमिस, कोई डिटर्मिनेशन नहीं है, तो सिंपल वे में वो सेंटेंस जो बनेगा वो बनेगा कि we shall fight against corruption, we shall fight against corruption. लेकिन हम अब क्या कर रहे हैं, प्रॉमिस दिखलाना चाह रहे हैं, एक डिटर्मिनेशन दिखलाना चाह रहे हैं कि पक्की तौर पे हम करप्शन के खिलाफ लड़ेंगे। तो अगेन यही रूल यूज करना है, मतलब वी जो कि फर्स्ट पर्सन प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है जिसके साथ नॉर्मल कंडीशन में shall आना चाहिए, तो आप shall को हटा दें और वहां पर will का यूज करें, तो सेंटेंस बनेगा we will fight against corruption. तो इस तरह से थोड़ी सी वेरिएशन करके आप जो है इसका यूज कर सकते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट मॉडल वर्ब हम करेंगे वो है shall. अब हम देखेंगे कि shall का यूज जो है हम किस तरह से सेंटेंस के अंदर करते हैं। तो आपने जो पीछे वीडियो देखा होगा जिसमें हमने फ्यूचर टेंस को डिस्कस किया है, उसमें डिटेल्स काफी ज्यादा दी गई है कि किस तरह से आप shall का यूज करेंगे। तो चलिए ब्रीफली यहां पर आप पहले तो ये देखें कि shall जो है, shall का यूज जो होता है to express future tense with the subject of first person, यानी कि जो फर्स्ट पर्सन के सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ नॉर्मल कंडीशन में फ्यूचर टेंस को दिखलाने के लिए हम shall का यूज करते हैं। तो फर्स्ट पर्सन के दो सब्जेक्ट्स हैं, ये आपको पता है, एक है आई और दूसरा है वी। तो जब भी आप आई या फिर वी से सेंटेंस को बनाएं और वहां पर अगर फ्यूचर टेंस आपको दिखलाना है तो आप shall का यूज करें, अगर कोई कंडीशन नहीं है तो। तो देखिए For example, I shall go to school tomorrow. गौर कीजिए, एक स्टूडेंट कह रहा है कि I shall go to school tomorrow, इसका मतलब हुआ कि कल मैं स्कूल जाऊंगा। डैट मीन्स उस स्टूडेंट ने नॉर्मल तरीके से कहा कि भाई कल सब कुछ ठीक ठाक रहा तो मैं कल स्कूल जाऊंगा। लेकिन आपने विल के यूज में पढ़ा होगा कि जब हम इसी की जगह अगर विल का यूज करते हैं तो वहां पर एक सर्टेनिटी होता है, एक डिटर्मिनेशन होता है कि सिचुएशन चाहे जो भी हो कल मैं स्कूल जरूर जाऊंगा। सपोज कीजिए कि कोई नॉर्मल डे है तो कई बार बच्चे स्कूल नहीं भी जाते हैं, छुट्टी ले लेते हैं, तो उस केस में एक नॉर्मल डे में वो स्टूडेंट जो है आई के साथ शैल का यूज कर सकता है। लेकिन सपोज कीजिए कि कल कोई इंपॉर्टेंट पेपर होना है या कोई इंपॉर्टेंट टेस्ट होना है, तो उस केस में स्टूडेंट्स जो होते हैं उनको जा, जाना ही पड़ता है, मीन्स वो अपने आप को रोक नहीं सकते हैं, सिचुएशन जो भी हो, डैट मीन्स उनको जाना पड़ेगा। तो वहां पे उस केस में हम शैल का यूज ना करके विल का यूज करते हैं, ये भी आप ध्यान रखें। तो नॉर्मल कंडीशन में हमने इस सेंटेंस को लिखा है कि I shall go to school tomorrow, means मैं कल स्कूल जाऊंगा। अब देखिए ये हमारा फर्स्ट पर्सन का जो है सिंगुलर सब्जेक्ट था, हम फर्स्ट पर्सन के ही एक प्लूरल सब्जेक्ट यानी कि, अ, वी से इस सेंटेंस को बनाते हैं। तो देखिए वी शैल हेल्प यू, अब यहां पर कोई कंडीशन नहीं है, हमने कहा कि वी शैल हेल्प यू, कि हम तुम्हारी हेल्प करेंगे, हम तुम्हारी सहायता करेंगे, इसमें किसी तरह का कंडीशन नहीं है, एक जनरल वे में फ्यूचर स्टेटमेंट को एक्सप्रेस किया गया है। तो एक तो आपने सीखा कि शैल का यूज आप किस तरह से करेंगे। अब देखिए दूसरा कंडीशन जो आपको बिल्कुल समझना चाहिए, क्योंकि यहां पे गलतियां होती है, वहां क्या है कि टू एक्सप्रेस कमांड, आप गौर करें, अगर आपको कमांड दिखलाना है, आपको अगर थ्रेट या फिर वार्निंग दिखलाना है, वो भी किसके साथ, with the subjects of second and third person, means second या फिर थर्ड पर्सन का सब्जेक्ट है और वहां पर आपको कमांड दिखलाना है, वहां पर आपको थ्रेट या फिर वार्निंग दिखलानी है, तो उस केस में आप जो है जो नॉर्मल वे में इसके साथ आप जो विल का यूज करते हैं तो आपको विल को इग्नोर करना है, यहां पे आप विल का यूज ना करें। करना क्या है, तो यहां पर आप शैल का यूज कीजिए। तो देखिए वो सेंटेंस बनेगा कैसे। तो मान लीजिए एक सेंटेंस, एक एग्जांपल है, ही shall be punished. गौर कीजिए, he shall be punished, that means उसको पनिश किया जाएगा, उसे सजा दी जाएगी। तो इस केस में आप देखिए तो कहीं ना कहीं आपको दिख रहा है कोई थ्रेट है, उसे थ्रेट किया जा रहा है कि उसे सजा मिलेगी ही मिलेगी। तो आप क्या करेंगे, यहां पर जो नॉर्मल सिचुएशन में आप विल का यूज कर रहे थे तो आप उसको ना करें, यहां पर आप shall का यूज अगर करते हैं, मॉडल वर्ब अगर shall आता है तो इससे जो है इस सेंटेंस के अंदर थ्रेट बिल्कुल क्लियरली दिख रहा है। देखिए दूसरा सेंटेंस, जैसे हमने एक एग्जांपल लिया, you shall do this sum. गौर कीजिए सेंटेंस को, अगर इसके अंदर कोई कंडीशन नहीं होता तो ये सेंटेंस बनता you will do this sum, means तुम इस सम को करोगे। लेकिन जब हम विल को हटा करके वहां shall का यूज करते हैं तो देखिए एक फोर्स है, एक कमांड दिख रहा है इस सेंटेंस के अंदर, और हम कह रहे हैं कि तुम ही इस सम को करोगे। That means यहां पर एक स्ट्रेस डाला गया है, तो आपको एक कमांड डाला गया है। तो जब भी आपको सेकंड या थर्ड पर्सन के सब्जेक्ट के साथ कमांड दिखलाना हो तो आप विल की जगह shall का यूज करें। सिमिलरली तो ये जो था ये कमांड है, तो आप लिख सकते हैं this is command here. And जैसे देखिए she shall cook food, आप इस सेंटेंस को अगर ध्यान से देखेंगे तो देखिएगा यहां भी कमांड दिख रहा है कि she shall cook food, मतलब वो ही जो है फूड कुक करेगी, मतलब किसी और को फूड नहीं कुक करना है। तो जब भी आपको कमांड दिखलाना हो तो आप ठीक इसी तरह से जो है आप थर्ड पर्सन के सब्जेक्ट के साथ भी, जो थर्ड पर्सन के सब्जेक्ट के साथ भी आप विल की जगह shall का यूज कीजिए। सिमिलरली मान लीजिए एक और सेंटेंस हमने लिया और अब आप खुद देखें कि इसके अंदर, अ, क्या दिख रहा है। You shall suffer one day for your mischiefs. हमने कहना चाहा कि you shall suffer one day for your mischiefs, मतलब एक दिन तुम्हें जो तुम्हारी मिसचिफ्स है, तुम्हारी जो शैतानियां हैं, उसके लिए क्या होगा, तो मतलब तुम उसके लिए सफर करोगे। तो गौर कीजिए, कहीं ना कहीं आपको दिख रहा होगा एक वार्न किया जा रहा है, सेंटेंस के अंदर एक वार्निंग दी जा रही है। तो आप इस तरह के सिचुएशन में अगेन सेकंड पर्सन का भी सब्जेक्ट हो तो आप shall का यूज करें। That means you shall suffer one day for your mischiefs. तो this is, you can say what, तो दिस इज वार्निंग। हमने किसी को वार्न करके ये कहने की कोशिश की तो आपने देखा कि किस तरह से या फिर किस सिचुएशन में हम विल का यूज करेंगे और किस सिचुएशन में हम शैल का यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, आपने सीखा हो, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और कमेंट बॉक्स के अंदर आपकी जो भी रिक्वायरमेंट हो, जो भी आप और कुछ एडिशनली जानना चाह रहे हैं, तो निश्चित रूप से कमेंट करें। Thank you.